Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life आज की हमारी रोचोक और उप्योगी जानकारी है Difference between Organic and Pesticide Free जिसके उधारन के लिए हमने इस वीडियो में अरहर की दाल ली है परन्तो ये शब अन्य दालों और अनाजों के लिए भी उप्योग किये जाते हैं तो चलिए शू करते हैं आज सबसे पहले Organic और ये है Organic अरहर दाल ये वीडियो हमारे पिछले वीडियो Hybrid, Non-GMO और Organic Food का विस्तार है Organic एक क्रशी करने की पदती है जिसमें उपज के लिए बीज को Organic होना चाहिए और उसमें GMO बीज का उप्योग वर्जित है Organic ये जैविक खेती में बहुत ही सीमी तरसाइनिक, कीत नाशक और खादों का उप्योग कम मात्रम में ये नाप के बराबर ही उप्योग किया जाता है National Program for Organic Products के अनेकों दिशा निदेशों से जैविक यानी Organic खेती होती है Organic उत्पादों पर आप इस तरह के अनेकों चिन्न देख सकते हैं जो Organic उत्पादों को प्रमानित करते हैं जो इस बात के सूचक है कि इस तरह की दाल या इस तरह के उत्पाद को जाने के लिए Organic खेती के हर चरण के निदेशों का पालन हुआ है और इसमें रसायनिक की पनाशक और खादों का उप्योग न या बहुत ही कम मात्रा में है और शरीर को इस तरह के खाती उत्पाद से उसमें विद्दमान पौश्टिक तत्वों का भरबूर लाब मिलता है बिना किसी प्रतिकूल प्रभाव के इस सरह के और गेनिक प्रोड़क्स डिपार्टमेंटल स्टोर्स, हेल्स स्टोर्स और अनलाइन स्टोर्स में उपलब्ध हैं और गेनिक उत्पादों का मुल्य दूसरे उत्पादों से अधिक होता है जैसे इस 500 ग्राम अरहर की दाल का मुल्य 120 रुपय है इसके समाप्थ होने की अवधी 12 महिने है इसको आप सदेव अच्छे से बंध होने वाले डब्बे में रख, नमी, गर्मी और रोशनी से दुर संभाल कर रखें आज दूसरा हमारे पास है ये पेस्टिसाइट फ्री अरहर दाल पेस्टिसाइट फ्री खाते उत्पात का प्रशन हाल के ही कुछ वर्शों में बढ़ा है हमारे हिसाब से ये कोई सरकार दौरा निर्धारित कृशी पद्धि नहीं है ये एक स्वयम निर्धारित कृशी पद्धि है जिसमें किसान और अक्सर ब्रैंड, स्वयम ही खादी उत्पात की जाच करवा एक प्रमान के तौर पर पैकेट पर पैसिसाइड्स फ्री लिखते हैं इस सरह की फसलों में किसी तरह के कीट नाशों का उपयोग नहीं होता है क्योंकि कीट नाशों के अंश अनाजों में रह जाते हैं और जब उनको खाया जाता है तो वही अंश शरीर को नुकसान पहुझाते हैं ऐसे में बिना कीट नाशक, उगजे अनाजों और डालों से शरीर कीट नाशकों के दुश परिणाम से बच जाता है इस सरह के विदपार्टमेंटल स्टोर्स, हेल्थ स्टोर्स और ऑनलाइन स्टोर्स में उपलब्ध है इस एक किलो अरहर डाल का मूले दोसो चालिस रुपए है और इसके समाप्त होने की अवधी नौ महीने है इसको आप सदेव अच्छे से बंध होने वाले डब्बे में रख, नमी, गर्मी और रोश्नी से दूर समाल के रखें और्गेनिक और पैसिसाइड फ्री दोनों ही साधारन अनाजों की तुल्ला में एक बहतर विकल्प है इसलिए आज ये प्रचलित है और्गेनिक उत्पादो मुख्यता डालों को पकने में कम समय लगता है और ये अंतर आपको सबसे अधिक काले चने और राजमा गलाने से पता चलता है ये पैसिसाइड फ्री दाल भी कम समय में गल जाती है अकसर आप जानना चाहते हैं कि और्गेनिक डाले या अनाजों को उनके लेबल के बिना कैसे पहचाने वैसे इनको बिना लैप्टेस के 100 प्रतिशन जाजने का कोई तरीका नहीं है परन्तु यहां हम अपना एक तरीका साजा करना चाहेंगे और्गेनिक खाद्याने अकसर बिना चमक के होते हैं और यदि आप इनी सुंगी तो इसमें अनाजों की हलकी सुगंध रहती है जबकि इस तरह की कोई सुगंध हमने साधारन दालों और अनाजों में कभी मैसूस नहीं की है और हम आशा करते हैं कि आज की हमारी और्गेनिक और पेस्टिसाइट फ्री की ये जलक आपकी एवरीडे लाइफ में जरूर उपयोगी रहेगी थैंक्स पर वाचिंग और कीप इंजॉइंग आर एवरीडे लाइफ